कौवा और कौवी भूखे थे। वो भोजन की खोज में निकले हुए थे। उड़ते उड़ते उन्हें रास्ते में तोता दिखाई देता है। वो दोनों तोते के पास आ जाते हैं।
तोते, सुबह से कुछ मिला भी है या फिर हमारी तरह भूखे ही फिर रहे हो?
एक अमरूद तो मिला था, वो मैंने खा लिया, अब मैं दूसरे की खोज में हूँ। गोरी, ऐसे मीठे मीठे फल भी इन मोटी चोंच वाले तोते को ही मिलते हैं, हमें तो सूखा दाना तक नहीं मिलता।
तोते, आज हम पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं, अगर मन हो तो आ जाओ हमारे साथ।
ना बाबा ना, वहाँ तो उल्लू और चील रहते हैं, हम तो नहीं जाएंगे वहाँ। अगर ऐसे ही डरते रहे तो एक दिन वो चील और उल्लू तुम्हें इस जंगल से ही बाहर निकाल देंगे। कौवे जी, जान है तो जहान है, मैं तो वहाँ नहीं जाऊंगा।
फिर कौवा और कौवी अकेले ही पहाड़ों की तरफ चले जाते हैं। उन्हें वहाँ एक जगह कुछ दाने चावलों के मिल जाते हैं। वो दोनों पति पत्नी वहाँ बैठ जाते हैं। वो उल्लू जिसकी दोस्ती चील से थी, वो उन्हें देखकर उनके पास आता है।
मैंने कितनी बार तुम सबसे कहा है कि इस दिशा में ना आया करो, ये इलाका मेरा है, अगर अपनी जान प्यारी है तो चले जाओ यहाँ से।
ऐसे कैसे हम भाग जाएं यहाँ से? अगर तुम उल्लू हो तो हम भी कौवे हैं। मैं देखती हूँ तुम कैसे हमें यहाँ से भगाते हो।
फिर क्या था, गोरी और उल्लू में लड़ाई शुरू हो जाती है। अपनी पत्नी को लड़ता देख कालू कौवा भी उल्लू पर हमला करता है। वो दोनों मिलकर उल्लू की जमकर पिटाई करते हैं।
तुमने मेरे सर पर से खून निकाल दिया, अगर तुमने अपने माँ बाप का दूध पिया है तो यहीं पर खड़े रहना, मैं अभी अपनी चील दी को बुला कर लाता हूँ।
ऐसा कहते हुए उल्लू वहां से भाग जाता है।
चलो गोरी भाग जाएं, वो चील बहुत जालिम है, हमें मार डालेगी।
शर्म करो, तुम कौवे होकर डर रहे हो और मैं कौवी होकर बिना चावल खाए यहाँ से नहीं जाऊंगी।
गोरी चावल खाना शुरू कर देती है।
दीदी बहुत मारा है उन्होंने, मुझे बहुत मारा है। उस काले कौवे ने कम, उसकी पत्नी ने तो मुझे मार मार कर मेरे सर पर से खून ही निकाल दिया। मेरे उल्लू भाई जी को मारे वो कौवे, मैं अभी देखती हूँ।
ऐसा कहते हुए वो चील और उल्लू कौवों के पीछे जाते हैं।
नाम क्या है तुम्हारा, गंदी शकल वाली कौवी? गोरी, अब चुप रहना, चुप रहना गोरी।
ओए कालू, तुम्हारे सामने ये मोटी भैंस मुझे गंदी शकल वाली बोल रही है और तुम खामोश हो और मुझे भी चुप रहने का बोल रहे हो। कर लो जो करना है। हाँ बुढ़िया, मैंने मारा है तेरे इस उल्लू को। और हाँ, मेरा नाम गोरी है, गोरी। मेरी माँ ने बड़े प्यार से मेरा नाम गोरी रखा है।
आज मैं तुम्हें यहाँ गोरी से काली करके ही भेजूंगी।
फिर चील गोरी कौवी पे हमला करती है और कालू कौवा चाह कर भी लड़ाई से दूर ही रहता है।
दीदी और मारो और मारो।
लड़ाई चल रही थी। गोरी कौवी भी खूब मुकाबला करती है। चील बूढ़ी थी, इसीलिए थोड़ी देर बाद वो थक जाती है।
उल्लू जी चलो, मैं थक गई हूँ, मैं बाद में देखूंगी इस गोरी की बच्ची को।
ऐसा कहते हुए चील और उल्लू वहां से भाग जाते हैं।
बेशरम पति अपनी पत्नी को पिटता देख रहे थे।
गोरी, मैं सोच रहा था अगर उस चील ने तुम्हें ज्यादा घायल कर दिया तो तुम्हें उठाकर घर ले जाऊंगा, इसीलिए मैं लड़ाई से दूर ही रहा।
इस चील को तो मैं अब नहीं छोड़ूंगी और तुम्हें तो घर जाकर बताऊंगी। चलो उठाओ चावल और चले यहाँ से।
फिर वो वहां से चले जाते हैं। फिर रात में गोरी कौवी बहुत गुस्से में थी।
कालू, अगर तुम सोच रहे हो कि मैं चील को ऐसे ही छोड़ दूंगी तो ये तुम्हारा वहम है। उसने गोरी से पंगा लिया है, गोरी से।
गोरी छोड़ो, वो चील और हम कौवे, हमारा क्या मुकाबला उनसे।
दूसरे रोज गोरी कौवी सभी पक्षियों को इकट्ठा करती है।
गोरी बहन और कालू, आपने हम सबको यहाँ पर क्यों बुलाया है? कल हम पहाड़ों की तरफ गए थे और मेरी उल्लू से लड़ाई हो गई।
अच्छा ही हुआ जो कल मैं तुम्हारे साथ नहीं गया।
चुप कर जाओ डरपोक तोते, मुझे बात करने दो। वो उल्लू जाकर चील को बुला लाया। उल्लू की तो मैंने जमकर पिटाई की, मगर उस चील ने मुझे मारा है। गोरी बहन, अब तो हर पल बस यही डर रहता है कि ना जाने चील कब हमारे घरों पर हमला कर देगी और हमें मार डालेगी। इसीलिए मैंने तुम सबको यहाँ बुलाया है। तुम सब अपना अपना दिमाग लड़ाओ। अगर वो बूढ़ी चील मर गई तो वो उल्लू खुद ब खुद भाग जाएगा। अब तुम सोचो कि कैसे मारना है उस चील को।
फिर सब पक्षी सोच में पड़ जाते हैं।
आ गया आ गया, मुझे उपाय आ गया।
मुझे पता था मेरी गंदी आंखों वाला भाई ही कोई उपाय बताएगा। बताओ बताओ कबूतर, क्या उपाय है?
हम उस चील को जहर देकर मार देंगे। और उसे जहर देगा कौन? तुम्हारा बाप बुद्धू कहीं के। मैं ही दूंगा। बस अब आप सब देखते जाओ, अब चील भी मरेगी और उल्लू भी मरेगा।
कबूतर भैया, कुछ बताओगे भी या फिर ऐसे ही पहेलियां बुझाओगे?
फिर कबूतर अपना उपाय उन सबको बताता है, जिसे सुनकर वो सब बहुत खुश हो जाते हैं।
वाह वाह कबूतर, आज तुमने साबित कर दिया तुम हम सब में बहुत सियाने हो। कबूतर भैया, आप जंगल से जहरीली जड़ी बूटी ले आए, मैं पानी पूरी का बंदोबस्त करती हूँ।
फिर वो सब अपनी योजना के अनुसार काम करते हैं।
सुनो सुनो, अगर कोई यहाँ पर है तो आज मैंने जंगल के बीच में पानी पूरी की दुकान खोली है। आज की पानी पूरी सभी पक्षियों के लिए फ्री है। मेरी बहुत स्वादिष्ट पानी पूरी है।
उल्लू और चील कबूतर के ठेले पर पानी पूरी खाने आते हैं।
कबूतर जरा लाओ तो अपनी पानी पूरी, चखे तो कैसी है तुम्हारी पानी पूरी।
फिर कबूतर उन दोनों को जहरीली पानी पूरी दे देता है, जिसे खाकर उन दोनों की मौत वहीं पर हो जाती है। इस प्रकार सभी पक्षियों ने अपनी बुद्धि लगा।
कैसे हो व्यूअर? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों ने ये स्टोरी सुनी, आप लोगों को कमेंट कमेंट करके बताना कि आप लोगों को स्टोरी कैसी लगी, आप लोगों के नज़दीक इसका क्या मोरल निकलता है, ये कमेंट करके बताना। मैंने भी स्टोरी सुनी, मुझे बहुत अच्छी लगी। इस वीडियो का क्रेडिट जाता है गोल्ड कार्टून को, उनके चैनल से वीडियो ली, ली गई है। आप वहाँ जाके इसकी ओरिजिनल वीडियो भी देख सकते हैं। दरअसल इस स्टोरी से ये मोरल निकलता है ना, तो अगर किसी से आपकी दुश्मन भी है तो तो उसको बैठ कर हल करना चाहिए, ये नहीं कि उसे जान से ही मार दो। जैसे वो कोई कौवी और वो कौवा जा रहे थे जंगलों की तरफ, तो उल्लू ने मना किया, फिर उन लोगों ने लड़ाई की, फिर वो चील को बुला के लेके आए, फिर लड़े आपस में, लड़े, ख़त्म हो गई बात। इसका इसका ये हाल तो नहीं है कि बस ज़रूरी है कि दूसरे को जान से ख़त्म करें। ये भी तो हल निकल सकता था ना कि भाई कोई मसला हुआ, लड़ाई हुई, सब आपस में मिल बैठ कर इस मसले का हल निकालते, मतलब कि साथ रहना, साथ रहते लोग। मगर नहीं, उन्होंने क्या ये प्लान बना लिया कि भाई इनको जान से ही ख़त्म कर दो, चील को और उल्लू को। लड़ाई तो कौवे की थी और कौवे की थी, उन्हें मना किया तो था कि वहाँ ना जाओ, वो उनकी जगह है, मगर वो लोग गए वहाँ चावल खाने की ज़िद में, लड़ाई हुई। जब लड़ाई हो गई, बात ख़त्म हो गई, वापस अपने अपने घर आ गए। मगर कौवे को क्या था कि भाई चील को जान से मारना है। उसने क्या किया, सब जंगल के परिंदों को इकट्ठा करके सबको उकसाया उल्लू और चील के ख़िलाफ़। उकसाने के बाद उनको जहर दे के मार दिया। वो भी उसके भाई ने आइडिया बताया कि भाई इसको इस तरह मारा मारा जा सकता है। ये नहीं है कि उन लोगों ने ये हल नहीं निकाला कि भाई उनको बुलाओ, आपस में बैठे मसले का हल निकालें, ये लड़ाई झगड़ा ख़त्म करें। भाई ये ख़त्म करने के बजाय उसको जहर दे के मार दिया। ये हमारी ज़िंदगी में भी इस तरह के हादसात होते हैं कि छोटी सी बात पर हम हमारी लड़ाइयाँ बहुत बड़ी हो जाती हैं। हम ये नहीं देखते कि हम क्या करने वाले हैं, बाद में फिर हमें पछतावा होता है कि हमने बहुत गलत किया उसके साथ, क्योंकि इंसान तो दिमाग रखता है, सब कुछ है उसके पास, वो ये मसले हल कर सकते हैं, मगर इंसान भी ये नहीं करता। छोटी सी बात बच्चों की लड़ाई, बच्चों की लड़ाई पे बड़े निकल आ जाते हैं, फिर एक दूसरे के कत्ल वगैरह बात पहुंच जाती हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। कोई कोई लड़ाई हुई भी है तो उसको बैठ के हल करना चाहिए, ये नहीं है कि एक दूसरे को मार दो जान से। ये कहीं का भी इंसाफ नहीं है, ना ही किसी को किसी को सुकून मिलना ही नहीं है एक दूसरे को मार के। और एक दूसरे को मारना इस मसले का हल भी नहीं है। अगर आप किसी को मारोगे तो कल को दूसरा बंदा आके आपको मारेगा ही। मतलब आप किसी के भाई को मारो तो उसका भाई भी आपको मार मारने के लिए आएगा, बदले लेने के लिए। तो बेहतर तो यही है ना कि अभी बैठ के मसला हल किया जाए, ना कि एक दूसरे को मारता मारने में लगे रहेंगे। आज उसने हमारा बंदा मारा, कल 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 हम उसका बंदा मारेंगे। ये दुश्मनी बढ़ती जाएगी, ना कि कम होगी। हमें ये चाहिए कि भाई इस दुश्मनी को ख़त्म करें और बैठ के मसले का हल निकालें और बातों से इस मसले को हल ख़त्म करें, ना कि एक दूसरों की जान लेकर ही मसले को ख़त्म करें। और जान लेकर मसला मसले का हल कभी भी ख़त्म नहीं होता, ये मसला मज़ीद बढ़ता जाता है।
तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। मेरे नज़दीक तो ये मोरल था, आपको कैसी लगी, आपके नज़दीक क्या मोरल है, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं बताना। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए किया करें और सब्सक्राइब किया करें। आपका ये प्यार मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा। चलो फिर मिलेंगे, फ़िलहाल के लिए बाय बाय।